ठेलो बच्चों, आज हमारा question है, write as decimal, हमें इनको decimal में लिखना है, कितना है हमारा आज़े को 7 upon 10 है, तो दो तरह से लिख सकते हैं, या तो मुझे 10 से इसको divide करतू, अगर मैं 10 से divide करतू 7 को, तो यहां देख रहे हैं, यहां 10 है हमारा पर यहां 7 है, यह तो छोटा है, तो हम क् decimal में आ गया, ओके, आप देखो 25 upon कितना है, 10 है, तो वह 10 से divide कर दो, 10 से divide करना 25 को, 10 2 जहे कितना हो जाएगा, 20, यह 5 आ रहा, यह 5, अब यहां पर हम point लगाएंगे, तो यहां 1 0 बढ़ जाएगा, जैसे हम यहां decimal लगाते हैं, वह यहां क्या बढ़ जाता, 0, तो 10 5 जहे कि 2.5, answer हो जाएगा, ओके, यहां देखो 24 upon 10 है, तो 24 upon कितना है, 10, भाई तो 10 से divide करेंगे, 24 को, 10 2 जह, 20, 4 बचरा, यहां decimal लगाएंगे, यहां 0 बढ़ जाए, जैसे हम यहां decimal लगाते हैं, यहां 0 बढ़ जाता, 10 4 जहे कितना हो जाएगा, 40, तो answer हमारे क्या हो जाएगा, 2. 2.4 हो जाएगा, ओके, अब यहां देखो 7.7 upon 100 है, तो भाई 100 से दिवाइट करेंगे, 7 को, मैंने यहां 0 बढ़ जाएगा, इस पॉइंट से सिर्फ एक 0 बढ़ जाएगा, यहां भी भी 70 होड़ है, यहां 100 है, मुझे तो एक होड जीरो, अगर मुझे एक होड जीरो बढ़ बढ़ जाएगा, इस पॉइंट से सिर्फ एक 0 बढ़ जाएगा, एक 0 लगाएगे तो यहां भी 1 0 बढ़ जाएगा, अब 107 कितना हो जाएगा, 700 हो जाएगा, तो हमारा 0.07 answer हो जाएगा, ओके, ऐसे हमारा देखो, 3, 2, 1 upon कितना 1000 है, तो 1000 से हमें डिवाइट करना, ओके, कि 3, 2, 1, छोटा है तो यहां पॉइंट लगेगा, 0 बढ़ जाएगा, 1000 तो हो जाएगा, 3000 हो जाएगा, 0, 1, 2, पॉइंट लगाएगा, एक 0, जोगो एक स्टेप पे एक 0, लेकिन जैस हमने एक 0 यहां लगाए तो यह दूसरी स्टेप आगे तो एक 0 हम यहां लगा सकते इस प 1000, कितना जाएगा, 0.3, यहां पर है, एक और में 0.321, ठीक है, ऐसे हमारा 3, 4, 5, 6 है, अपॉन कितना है, 1000, लोगो जीरो गिनो, एक पॉइंट यह भी हमारा, कि हम क्या करते है, 0 गिन, तो 1, 2, 3, 3, 0 है हमारा पर, तो डिजिट गिनो, 1, 2, 3, तो उसके आजे पॉइंट प्रिश प्रेश को